हेलो, नमस्ते। आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही टेस्टी, हेल्दी और बिल्कुल सिंपल सा एक रेसिपी लेकर आया हूँ। ना हमें यहाँ पे मैदा गूंदना पड़ेगा और ना ही हमें यहाँ पे कोई ओवन की ज़रूरत है। बहुत ही आसानी से इसे हम लोग घर पे बना सकते हैं। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं एक बर्तन में ले रहा हूँ 1 cup मैदा और उसमें ले रहा हूँ स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक, एक छोटा चम्मच black pepper powder. अब जो ड्राई चीज़ है उसे अच्छे से हम लोग मैदे के साथ मिला लेंगे। अब दे रहा हूँ इसके अंदर दो बड़ा चम्मच सफ़ेद तेल और दे रहा हूँ इसके अंदर एक अंडा। अब मैं यहाँ पे ले रहा हूँ 1 cup पानी, पर संपूर्ण पानी एक साथ नहीं देना है, थोड़ा-थोड़ा पानी देना है और इसे हमें मैदे के साथ मिला लेना है, या ये कह सकते हैं विस्किंग करना है। थोड़ा-थोड़ा पानी देना है और थोड़ा-थोड़ा करके हमें इसे मिक्स करना है ताकि ये लास्ट में एक पतला सा, एक बढ़िया सा स्मूथ सा एक बैटर बन जाए। ठीक इसी तरह जिस तरह मैं यहाँ पे आप लोगों को दिखाने का कोशिश कर रहा हूँ। देखिए एक स्मूथ सा बैटर बन गया है, पर थोड़ा सा और इसे हमें पतला बनाना है। यहाँ पर आप लोग देख ही सकते हैं कि ये कितना स्मूथ सा, एक पतला सा एक मैदे का घोल बन चुका है या बैटर बन चुका है। अब जाएंगे नेक्स्ट स्टेप की तरफ। नेक्स्ट स्टेप की मैं, मैं एक दूसरे बर्तन में ले रहा हूँ 3 अंडा। अब इसके अंदर मैं दे रहा हूँ स्वाद अनुसार नमक, एक छोटा चम्मच कुटी हुई काली मिर्च। अब इसे हमें अच्छे से फेंट लेना है, अच्छे से विस्क कर लेना है, बिल्कुल इसी तरह। अब इसके अंदर हमें देना है डिफरेंट काइंड्स ऑफ सब्जी जो हमें ठंडे के टाइम में आसानी से मिल जाता है। जैसे इसमें मैं दे रहा हूँ टमाटर, प्याज, spring onion, capsicum और गाजर। आप लोग चाहें तो यहाँ पे कोई भी सब्जी आपके पसंद के अनुसार दे सकते हैं। अब इसे हमें अंडे के साथ अच्छे से मिला लेना है। अब सबसे लास्ट स्टेज में मैं एक नॉनस्टिक तवा यहाँ पे लिया हूँ, उसमें थोड़ा सा तेल लेके अब मैं इसे ब्रश से चारों तरफ स्प्रेड कर दे रहा हूँ। इससे बहुत कम तेल में हमारा काम बन जाएगा। अब इसके ऊपर जो हम लोगों ने मैदे का घोल बनाया था या बैटर बनाया था वो हमें तवे के ऊपर दे देना है और हमें तवे के चारों तरफ हमें इसे फैला देना है, ठीक इसी तरह।
फिर मीडियम हीट पे इसे एक मिनट सेक लेने के बाद अब इसके ऊपर दे रहा हूँ मैं जो अंडा और सब्जी का हम लोगों ने एक मिक्सचर बना के रखा था वो देना है। फिफ्टी परसेंट यहाँ पे मैं दे रहा हूँ। चारों तरफ इसी तरह बीच में मैंने फैला दिया है। अब इसे ढक्कन से ढक के रख रहा हूँ लो हीट में तीन मिनट के लिए। तीन मिनट यहाँ हो चुका है। ढक्कन मैं हटा ले रहा हूँ। ऊपर से अंडा थोड़ा सा सिक चुका है, थोड़ा सा यहाँ पे कुक हो चुका है। अब इसे मैं चार हिस्से में बांट ले रहा हूँ या काट ले रहा हूँ। ये मैं किस लिए कर रहा हूँ, ये थोड़ी देर में आप लोगों को समझ में आएगा। अब हमें दूसरी तरफ भी तवे पर हमें सेक लेना है ताकि जो अंडा थोड़ा सा जो कच्चा बचा हुआ है वो भी अच्छे से कुक हो जाए। अब दूसरी तरफ मैं थोड़ा सा तेल हल्का सा ब्रश कर दे रहा हूँ ताकि और अच्छे से फ्राई हो, इसमें एक अच्छा गोल्डन कलर आए। यहाँ पे लो हीट पे मैंने इसे तीन मिनट के लिए दूसरी तरफ फ्राई कर लिया था। अब मैं इसे फिर से पलट रहा हूँ। पलटने के बाद जो हमें करना है, इसमें देना है थोड़ा सा tomato ketchup. दो पीस में मैं tomato ketchup दे रहा हूँ और उसके बाद इसमें दे रहा हूँ mozzarella cheese. चाहे तो आप लोग कोई भी चीज़ आपके पसंद से दे सकते हैं। अब उसके बाद इसके ऊपर जो दूसरी तरफ जिसमें मैंने कोई चीज़ या कोई कुछ केचप नहीं दिया है, उसे हम लोग इसके ऊपर इस तरह ढक देंगे और हल्के हाथों से ऊपर से प्रेस कर देंगे, क्योंकि इसमें चीज़ दिया हुआ है तो ये आराम से सट जाएगा। जब चीज़ हीट मिलने के बाद थोड़ा सा गलेगा। अब दोनों तरफ हम लोग इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे चाहे तो आप लोग फ्लेम को मीडियम हीट में रख सकते हैं। बस दोनों तरफ जब इस तरह से अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए, थोड़ा सा फ्राई हो जाए, तो आप लोग प्लेट में सर्व कीजिए और गरम-गरम इसे खाते हुए एंजॉय कीजिए। तो आज का अगर ये रेसिपी आप लोग को पसंद आया होगा तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक बटन प्रेस कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। साथ में बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस करना है इसी तरह अच्छे अच्छे रेसिपी को पाने के लिए या देखने के लिए। तो आज के लिए मैं आप लोगों से विदाई लेता हूँ। आप लोगों से फिर एक अच्छे रेसिपी के साथ मुलाकात होगी। Thank you. जय हिंद।